नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। ज्योतिष ज़रा हट के देख रहे हैं। बुध का राशि परिवर्तन। बुध मेष राशि से वृषभ राशि में 7 जून को दोपहर तीन बजे के लमसम में प्रवेश करेंगे और यहाँ पर 24 जून तक रहेंगे। 7 जून से 24 जून तक वृषभ राशि में बुध का रहना अब तक जो मेष में थे उसकी तुलना में बहुत शुभ होगा। बुध मिथुन और कन्या दो दो राशियों के स्वामी हैं। वृषभ राशि मिथुन से द्वादश पड़ता है और कन्या से जोड़ा जाए तो नवम पड़ता है, कन्या से नवम पड़ता है। तो दो राशियों से अपने से एक से द्वादश, एक से नवम में रहेंगे। मेष से लेकर मीन तक क्या असर पड़ेगा इस बुध के परिवर्तन का, आइए चर्चा कर लेते हैं। जानकारी दे दें आपको कि आप हमसे बुध के इस परिवर्तन के ही दौरान कई शहरों में मिल सकते हैं। जैसे अभी पंद्रह तक तो हम गाजियाबाद हैं, उसके बाद गोरखपुर, पटना आदि शहरों में भी आप हमसे मिल सकते हैं। विस्तृत जानकारी के लिए कार्यालय के नंबर पर संपर्क करिए। एक बहुत बड़ा स्टार्टअप हमने शुरू किया है, दांव पेंच डॉट कॉम। ये स्टार्टअप ज़रूरतमंद महिलाओं के लिए निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करेगा। आप इस स्टार्टअप से जुड़ सकते हैं अगर आपके पास लॉ की डिग्री है, आप प्रैक्टिस करते हैं और आपकी अवस्था 26 वर्ष के अंदर अंदर है। विस्तृत जानकारी के लिए nine three five double four eight double nine four zero पर व्हाट्सएप करें या अपना रिज्यूमे दांव पेंच एट जी मेल डॉट कॉम पर भेज दें। आइए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं बुध की इस महापरिवर्तन का मेष से लेकर मीन तक क्या असर पड़ेगा। मेष राशि, मेष वालों के लिए बुध दो भाव के स्वामी होते हैं, एक तो थर्ड हाउस और दूसरा सिक्स हाउस। मालिक होकर के इन दो जगहों के द्वितीय में आएंगे। तो द्वितीय में बुध का संचरण कई प्रकार से घातक होगा। एक तो आपकी जुबान फिसल जाएगी, आप मुंहफट हो जाएंगे। आप देखेंगे कि 7 जून से 24 जून के बीच कुछ ऐसा बोला है आपने कि कम से कम 2 से 3 बहुत करीबी रिश्ते दूर हो जाएंगे। कोई भी हो सकता है, बेटा बेटी पत्नी पति कोई भी हो सकता है। इस वजह से अनावश्यक अपव्यय रहेगा, खर्च बढ़ेगा, कर्ज मिल जाएगा, लोन ले सकते हैं। धन की स्थिति कर्ज से बढ़ेगी, अदरवाइज संघर्ष रहेगा। वृषभ राशि, आपकी ही राशि में बुध का आगमन हुआ है। द्वितीयेश हैं, सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं और पंचमेश हैं।
इन दो राशियों के मालिक हैं, द्वितीय और पंचम के स्वामी हैं। इन दो राशियों के स्वामी होकर के लग्न में आना ऐतिहासिक है। वृषभ वालों के लिए तो इतना शुभ स्थिति है कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। बहुत कुछ बड़ा देगा। लाभ के अवसर हैं, मुश्किलों का हल है। धन तो भैया ऐसा छक के आएगा कि आप सोच नहीं सकते हैं। अप्रत्याशित धन लाभ, जैसे आपका कहीं ब्लॉक्ड पैसा था वो वापस आ गया। आ जाए तो शनिदेव के नाम से भेज दीजिएगा हमारे पश्चिमेश्वर शनिधाम में। मिथुन राशि, आपकी राशि के स्वामी होकर अपने से द्वादश जाएंगे और चतुर्थ से नवम में रहेंगे। तो बुध अपनी दो राशियों से द्वादश और नवम में उपस्थिति है बुध की, अच्छी स्थिति होती है। एक तो सबसे बड़ी बात कि अपने मित्र की राशि में आए हैं, तो मिथुन वालों के लिए बाहरी लोगों से मदद मिलना, कोई मित्र मददगार साबित होगा, विदेश यात्रा करेंगे, विदेश जाने के अवसर मिलेंगे, रुके धन की प्राप्ति होगी, अचल संपत्ति की प्राप्ति होगी, वाहन का सुख मिलेगा, वाहन बदल सकते हैं, बच्चों का भी सुख मिलेगा। कर्क राशि, कर्क वालों के लिए एकादश भाव में बुध का ये संचरण है और द्वादशेश होकर के है। आपके गुप्त दुश्मनों पर धन खर्च होगा। अचानक से कोई गुप्त दुश्मन आप पर अटैक करेगा, आपको फंसा देगा और आपका पैसा खर्च होगा। बॉस के साथ बकझक होगा, बॉस के साथ विवाद की स्थिति हो सकती है, इस पर ध्यान देना होगा। बॉस के साथ बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। सिंह राशि, सिंह राशि वालों के दसम में बुध का संचरण है, टेंथ हाउस में आए हैं। द्वितीयेश होकर के दसम में आना ये राजयोग होता है। कैसे? धन बढ़ता है, तो सिंह राशि वालों के लिए धनदायक है। नौकरी में छोटा सा परिवर्तन होगा। नौकरी में कोई आपसे जूनियर आपकी बहुत बड़ी मदद करने वाला है। कन्या राशि, नवम में उपस्थिति है इनकी आपकी राशि से, कन्या वालों की राशि से नवम भाव में उपस्थिति है। धन, धर्म, दान, दया आदि में अभिवृद्धि होगी, कार्यों में बरकत होगी, कुछ बड़े प्रोजेक्ट आपके पास हो जाएंगे। छोटी मोटी यात्राओं के माध्यम से बड़ा फायदा होने जा रहा है।
तुला राशि, अष्टम में आ गए, नवमेश होकर के बड़े प्रोजेक्ट रुक जाएंगे। अचानक कोई षड्यंत्र आपके विरुद्ध सामने आ जाएगा। मानसिक रूप से आप परेशान होंगे, तनाव बढ़ सकता है, परिस्थितियां आपके प्रतिकूल हैं। सोच समझकर फैसला लेना होगा। गलत और बचकाना निर्णय टाल दीजिएगा। किसी बड़े से सलाह मशवरा करिएगा। तुला के लिए घातक स्थिति है। वृश्चिक राशि, सप्तम में आए हैं, लाभेश होकर के ससुराल से बड़ा फायदा मिलेगा, चाहे महिला हो या पुरुष। संतान का सुख मिलेगा। पार्टनरशिप में आया विवाद दूर हो जाएगा। रुके धन की प्राप्ति होगी। विदेश से लाभ का अवसर बनेगा। धनु राशि, धनु राशि वालों के लिए छठे में उपस्थिति है। गुप्त दुश्मन दोस्त के भेष में आपके करीब आ जाएगा। 24 जून तक खतरा है। पहचान गए तो ठीक, नहीं तो धोखा खाने के लिए, नुकसान उठाने के लिए तैयार रहिएगा। रुपया पैसा फंसेगा, उधार लेने वालों की लाइन लगेगी, अगर दिया तो गए। गुप्त रोग, स्किन डिसीज बढ़ जाएगा। न्यूरो प्रॉब्लम अगर किसी को है, ब्रेन वाइज पक्षाघात, लकवा, पैरालिसिस, तो उसके लिए खतरा है। मकर राशि, पंचम में आ गए भैया <laughs> भाग्येश होकर के। मकर के लिए बम बम स्थिति, बल्ले बल्ले वाली, बहुत बढ़िया स्थिति है। प्रेमी प्रेमिकाओं की लाइन लग जाएगी। अगर सिंगल थे तो 101% चैलेंज के साथ कोई ना कोई लाइफ में आ जाएगा। नाटे कद का, नाटे कद की, गेहुआ रंग, चंचल आंखें, स्माइलिंग फेस, मोहब्बत से लबरेज, सेक्सुअली आपको उत्तेजित करने वाला, चंचलता गजब की, बाल बुद्धि, अल्हड़ प्रवृत्ति। आहा, क्या बुध शुक्र का कॉम्बिनेशन होता है। डिफाइन करता हूं तो मन करता है ग्रंथ लिख डालूं। तो कुछ इस तरह से मकर वालों के लिए गजब का समय आ रहा है। हाँ, संतान पक्ष से बाधा है। अगर बच्चा कंसीव है, किसी का मकर राशि है, तो वो पंचम में बुध कुछ गलतियों से मिसकैरेजेस के चांसेस बना सकता है। कुंभ राशि, चतुर्थ भाव में उपस्थिति है, ठीक है, किसी तरह की दिक्कत नहीं है। वाहन सुख, प्रसिद्धि, अवार्ड होना, अवार्डेड होना, कई चीज़ों की उपलब्धियां, प्राप्ति शुभ है। अंतिम राशि मीन, मीन राशि वालों के लिए थर्ड हाउस में ये संचरण है।
और अच्छी स्थिति है, कोई समस्या नहीं है। मेहनत बहुत करना पड़ेगा। वैसे भी जो स्थितियां आपकी चल रही हैं राहु और बृहस्पति वाली द्वितीय में, वो ये आकर के एक जो है तृतीय भाव में आकर के परेशानियां बढ़ाएंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। भाई वगैरह से विवाद की स्थिति आ सकती है, उस पर आप ध्यान दीजिएगा। जिसके लिए कुछ बुरा बताया है मैंने, वो बुध को शांत करने के लिए गणेश उपासना करें, ओम गंग गणपतये नमः का जाप करें और बिल्कुल सात्विक आहार ग्रहण करिए। पत्थर पहने हो फिंगर्स में निकाल फेंकिएगा, पत्थर सत्यानाश करते हैं। बड़ों का आशीर्वाद लीजिए, छोटे बच्चों को टॉफ़ी चॉकलेट देने से भी बुध शुभ होता है। आज के इस खास अंक में बस इतना ही। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखें। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।